ग्यारा फर्वरी यानि मंगलवार जानिये कैसा रहेगा आपके लिए दिन मेश राशी शारिर की बीमारी के सही होने की काफी संभावना है और इसके चलते आप शीगर ही खेलकूद में हिस्सा ले सकते हैं आपके पास आज पैसा भी प्रियाफ्त मातर में अगर इसके साथ ही मन में शान्ती भी होगी आपकी पारिवारिक सदस्यों को काबू में रखने रूल की ना सुनने की प्रवती की वज़े से वादविवाद हो सकता है और आपको आलोचना का सामना भी करना पड़ सकता है आज वे कपड़े ना पहने जो आपके पिरिये को पसंदना हो नहीं तो मुमकिन है कि वो आहत महसूस करें किसी नई प्रियोजनों पर काम करने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार कर लें इस राशी के जाता काज लोगों से मिलने से जादा केले में वक्त भी ताना पसंद करेंगे आज आपका खाली समय घर में साफ सफाई में लग सकता है मुमकिन है कि महरी या काम वाली क्वाई की तरफ से कोई परिशानी खड़ी हो जिससे आपके और आपके जीवन साथी के बीच तनाव संबव हो व्रिशब राशी खुद को सेहत मंत और दुरुस्त रखने के लिए वायुक्त और तली भुनी चीजों से दूर रहे कारे शेतर में या कारोबार में आपकी कोई लापरवाई या जाब को आर्थिक नुकसान करा सकती है मुमकिन है कि परिवार वाले आपके उमीदों को पूरा ना कर सके इस बात की इच्छा ना करें कि वे आपके मुताबिक काम करेंगे बलकि आपको अपने काम करने का तरीका बदलने में पहल करनी होगी शाम डलते डलते कोई आकस्मिक रुमानी जुकाव आपके दिलो दिमाग पर चाह सकता है अपने चार और होने वाली गती वीडियो पर ध्यान रखें क्योंकि आपके काम में श्रेकत वोई दूसरा भी ले जा सकता है हितकारी ग्रह कई ऐसे कारण पैदा करेंगे जिनकी विज़े से आज आप खुशी मैसूस करेंगे यह दिन शादी शुदा जिन्दगी के सबसे खास दिनों में से एक होने वाला है मिथुन राशी अपने जीवन को चिर स्थाई नामाने और जीवन के परती सजकता को अपनाए अगर आप लंबे वक्त के लिए निवेश करें तो अच्छा खासा फाइदा हासिल कर सकते हैं कोई दोस्त अपनी नीजी समस्याओं के समाधान के लिए अपना मश्वरा मांग सकता है आज आपकी मुस्कान बेमानी है हसी में वो खनक नहीं है दिल धड़कने में अनाकानी कर रहा है क्योंकि आप किसी खास के साथ की कमी महसूस कर रहे है योग्य कर्मियों को पदुनोती आर्थिक मुनाफ़ा हो सकता है आज आप फुरसत के शणों में कोई नया काम करने के सोचेंगे लेकिन इस काम को आप अपने में उलच जाएंगे दिन के जीवन साथी से बहस के बाद एक शाम भैदरी गुजरने वाली है करक राशी दोस्त आपका परीचा किसी खास इनसान से कराएंगे जो आपकी सोच पर गहरा प्रभाव डालेगा किसी करीबी दोस्त की मदद से आज कुछ कारोबारियों को अच्छा कासा धनलाब हो सकता है यह धन आपकी कई परेशानियों को भी दूर कर सकता है आपके व्यक्तिगत मोर्चे पर कोई बड़ी चीज होने वाली है जो आपके और आपके परिवार के लिए उल्लास लेकर आएगी आपके पिरिया का मूर ठीक नहीं है इसलिए सोच समझ कर कोई काम करे अपनी कारे कुशलता बढ़ाने के लिए नई तकनिकों का सहारा ले अपनी क्षैली और काम करने का नया अंदाज उन लोगों से दिल्चस्पी पैदा करेगा जो आप पर नजदीगी से गोर करते हैं अगर आप शादिशुदार आपके बच्चे भी है तो आज वो आपसे शिकायत कर सकते हैं कि आप उनको प्रियाप समय नहीं दे पाते जीवन साती का स्वास्ता कुछ गड़बड़ा भी सकता है सिंग राशी जिन्दगी को और एक उदार रवई अपनाए अपने हालात की शिकायत करने और उसे लेकर दुखी होने से कुछ आसिल नहीं होने वाला यह ज़्यादा मांगने वाली सोच जीवन की सुगंद को खतम कर देती और संतोशी जीवन की आशा का गला घुट देती है आपका धन कहां खर्च हो रहा है इस पर नजर बनाए रखने की जुरत नहीं तो आने वाले समय में आपको परिशानी होगी जीवन साती से जगडा मांसिक तनाव की और ले जा सकता है बेकार का तनाव लेने की जरुत नहीं है जिन्दगी का एक बड़ा सबक इस बात को माल ले नहीं है कि बहुत सी चीजों को बदलना नामूपिन ही होता है व्यक्तिगत मार्क दर्शन आपको रिष्टे में सुधार लाएगा किसी भी तरहें की साजेदारी करने से पहले उसके बारे में अपनी अंदुरुमी भावना की बात जरूर सुने घर के छोटे सदसे को साथ लेकर आज आप किसी पार्कया शोपिंग मोल में जा सकते हैं आज की दिन आपके और आपके जीवन साथी के लिए गहरी आत्मनी पुरियां बाते करने का सही समय है कन्या राशी जिन्दगी के और उदास रजनी अपने आए जो लोग लदू उग्यो करते हैं उन्हें आज के दिन अपने किसी करीबी की कोई सला मिल सकती है जिससे उन्हें आर्थिक लाब होगा कोई ऐसा जिसके साथ आप रहते हैं आपसे लापरवा और अनिश्चित बरताव किस चिड़ सकता है अपने पिरिये से दूरोने के बावजूद आप उसकी मौजूदगी महसूस करेंगे नई परियोजना और खर्चों को टाल दे अचानक आज काम से चुट्टी लेने का प्लैन बन सकता है और आपने परिवार के साथ वक्त बिताब है आप सकते हैं आप शादी शुजा जिन्दकी के से जुड़े चुटकले सोशल मीडिया पर पड़कर खिल खिलाते हैं लेकिन आज जब आपसे वैभाईक जीवन से जुड़ी कई प्यारी चीज़े आपके सामना हैंगे तो आप भावुक होए बीना नहीं रह पाएंगे तुला राशी चुकी आतरा के लियास से आप सभी कमजोर हैं इसे लंबी आतराओं से बचने की कोशिश करें आपके घर से जुड़ा निवेश फाइदे मन रहेगा आप महसूस करेंगे कि आपके दो सहयों की सवभाव के लेकिन बोलने में साथधानी परते आसमान जादा उजला नजर आएगा फूलों में जादा रंग देखेंगे और आपके आसपा सब कुछ चमक उठेगा क्योंकि आप इश्ग का सुरूर महसूस कर रहे हैं सहकर्मे और वरिष्टों के पूरे सहयों के चलते दफ्तर में काम तेजी से पकड़ सकता है समय का पहियां बहुत तेजी से चलता है इसलिए आज से पहले कीमती समय का सही इस्तमाल करना सीख ले वरिष्टे उपर स्वर्ग में बनते और आपके जिवन साथ याज यह साबित कर सकता है वरिषिच कराशी दोस्तों के साथ शाम सुखद रहेगी लेकिन जादा खाने और मंदीरा पान से बचें आज आप अपना धन्स धार्मिक कारियों में लगा सकतें जिससे आपको मांशिक शान्ती मिलने की पूरी पूरी संभावना है एक दूसरे का नजरिया समझ कर व्यक्तिकर समस्याएं सुल्चाएं इस ओरों के सामने नालाएं नहीं तो बदनामी होगी आपको अपने पिरिया के साथ समय बिताने की जुरत है ताकि उसे आप दोनों को एक दूसरे से अच्छी से जानवे समझ सके भागिदार आपकी योजना और वेबसाय खायले के प्रति उससा ही रहेंगे वक्त से हर काम को पूरा करना ठीक है और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने लिए वक्त निकाल पाते हैं आप sense of humor दुरूस्त रखे और पलट का तलग जवाब देने से बचें। ऐसा करने से आप आसानी से दूसरों की करी टिप करने से निजात पा सकते हैं। अगर आप लोन लेने वाले थे और काफी दिनों से इस काम में लगे थे तो आज की दिन आपको लोन मिलेगा। नव्यूको को स्कूल प्रोजेक्ट की बाबत कुछ राय लेने की जुरुत है। शाम ढलते ढलते कोई आक्समीक रुमानी जुकाव आपके दिलो दिमाग पर छा सकता है। कुछ लोगों को विदेश को अच्छी खबर या खास खबर मिल सकते हैं वेफसाइक प्रस्ताव भी मिल सकता है। किसी पार्क में घूमते समय आज आपकी मुलकात किसी ऐसे शक्स से हो सकते हैं जिसके अतीत से आपने मदमेट थे। आपने जीवन साथी के साथ प्यार और रुमाने से भड़े पुराने दिन को आप फिर से चीप आएंगे। मित्रो या परिवार के सदस्यों के साथ मोजमस्ती भरा यात्रा आपको सुकून देगी। जो लोग काफी वक्त से आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे उन्हें आज कहीं से धन प्राप्त हो सकता है जिससे जीवन की कई परिशानिया दूर हो जाएंगी। अपने परिवार को प्रियाप समय दे उन्हें महसूस होने दे कि आप उनका कितना खयाल रखते हैं। उनके साथ अच्छा वक्त बिता है और शिकायत करने का मौका ना दे। यातरा के चलते रुमानी संबंद को बढ़ावा मिलेगा। काम काज में आ रहे बदलाओ के कारण आपको लाम मिलेगा। आज आपको डेरो दिल्चस निमंतर मिलेंगे साथ या आपको एक आजमे कुपार भी मिल सकता है। आप अपने जीवन के कुछ यादगर शामों में से एक आज अपने जीवन साथी के साथ बिता सकते हैं। कुम्भराशी अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और वे काम करें जीने आप वाकई करना पसंद करते हैं। आज आपका सामना कई नहीं आती क्यों जनाव से होगा कोई भी फैसरा करने से पहले अच्छाई और कम्यों पर साथदानी से गोर फरमाएं। आपके बच्चों के पुरसकार वित्रन समारों का बुलावा आपके लिए खुशनुमा एसास रहेगा। वे आपके उमीदों पर खड़ा उतरेगार आप उसके जरी अपने सपने साकार होते हुए देखेंगे। ताजा फूल की तरह अपने प्यार में भी ताजगी बनाए रखें। आप दफ्तर के महोल में भैत्री और कामकाज के स्तर को सुधार से महसूस कर सकते हैं। शाम के वक्त आज आप किसी करीबी के घर वक्त बिताने जा सकते हैं लेकि इस दुरान आपको उनकी कोई बात बुरी लग सकते हैं। आपको अपने भागिदार को आपकी योजना से जुड़े रहने के लिए मनाने में दिक्कत होगी। आज समय की नाजात का देखते हुए आप अपने लिए समय निकाल पाने में मुश्किल आईगी। लेकिन ओफिस के किसी काम में अचानक आजाने के कार नापैसा करने में सफल नहीं हो पाएंगे। आप अपने जीवन साथी से प्यार की गर्माट को महसूस कर सकते हैं। रोजाना इसी परकार राशी संबंदी जानकारियाओं को प्राप्त करने के लिए आप असल आस्ता को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइक।